नमस्कार, SPN9news आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं अक्षय अग्रवाल। Apna Dal Kamerawadi की मुखिया और समाजवादी पार्टी की ओर से सिराथू, उत्तर प्रदेश के सिराथू विधानसभा सीट से विधायक Pallavi Patel की नाराजगी यहां Akhilesh Yadav के लिए चुनौती बनती नजर आ रही है। बता दें तमाम दर्शकों को कि जिस तरीके से करीब 11 राज्यों की छप्पन राज्यसभा सीटों पर अब नामांकन चल रहे हैं, ऐसे में उत्तर प्रदेश की वर्तमान जिन राज्यसभा सीटों के लिए नामांकन जारी है, ऐसे में यहां समाजवादी पार्टी ने अपने तीन प्रत्याशियों को फिर राज्यसभा भेजने के लिए आगे किया है। लेकिन जिस तरीके से अपने पीडीए फॉर्मूले यानी पिछड़ा, दलित और अल्पसंख्यक फॉर्मूले को लेकर समाजवादी पार्टी जानी जाती है, उस फॉर्मूले का ध्यान अपने तीन राज्यसभा प्रत्याशी चुनते हुए Akhilesh Yadav ने कतई नहीं किया और इस बात पर यहां Pallavi Patel ने सख्त नाराजगी जताई है। दरअसल Pallavi Patel का साफ तौर पर कहना है कि समाजवादी पार्टी अब पीडीए के सिद्धांतों को भूलती नजर आ रही है और BJP जो यहां मुस्लिमों की विरोध करती है या कहें कि BJP जिसे मुस्लिम यहां पसंद नहीं करते हैं, उन मुस्लिमों को अब तवज्जो सपा में नहीं दी जा रही है और इसके चलते मैं यहां सपा के जो तीन राज्यसभा उम्मीदवार बनाए गए हैं उनको वोट नहीं दूंगी। ये साफ तौर पर कहना रहा है Pallavi Patel का। अब जिस तरीके से Pallavi Patel के द्वारा ये इनका स्टैंड सामने आया है, ये वाकई में Akhilesh Yadav की चिंता बढ़ा देने वाला है। लेकिन केवल चिंता यहीं तक सीमित नहीं है। दरअसल समाजवादी पार्टी के महासचिव और अपने बयानों को लेकर लगातार सुर्खियों में रहने वाले स्वामी प्रसाद मौर्य ने भी साफ कर दिया है कि वो भी राज्यसभा के जो उम्मीदवार हैं उन्हें वोट नहीं देंगे। साथ ही साथ उन्होंने पार्टी में अपने पद से इस्तीफा दे दिया है और ये बात कही है कि उनकी बातों को लगातार पार्टी के अंदर नजरअंदाज किया जा रहा है। अब ऐसे में देखा जा रहा है कि जिस तरीके से Akhilesh Yadav 2024 के आम चुनावों की तैयारियों में जुट गए हैं और सबसे पहले उनके लिए यह वाकई में बड़ा झटका है, क्योंकि Akhilesh Yadav का मुख्य उद्देश्य वर्तमान में सबसे पहले कांग्रेस के साथ सूबे की 80 लोकसभा सीटों का आपस में वितरण करना है, उसके बाद तमाम सीटों पर अपने उन प्रत्याशियों को उतारना है जो जीत के प्रबल दावेदार हैं। लेकिन उस सब के बीच इस तरह की चीजें निकल के सामने आ रही है जो वाकई में Akhilesh Yadav और समाजवादी पार्टी की मुश्किलें बढ़ाती नजर आ रही हैं और इससे BJP को निश्चित तौर पर आगामी लोकसभा चुनावों में भी काफी फायदा मिलता नजर आ रहा है, क्योंकि जिस तरीके से सीट वितरण को लेकर लगातार कांग्रेस से इंडिया गठबंधन के अंदर खींचतानी की स्थिति अखिलेश की चल रही है, यही कारण बना आरएलडी का यहाँ इंडिया गठबंधन और Akhilesh Yadav से अलग जाने का। दरअसल बता दें आपको कि आरएलडी यानी राष्ट्रीय लोकदल जो उत्तर प्रदेश के पश्चिमी क्षेत्र या कहीं पश्चिमी उत्तर प्रदेश में अच्छा खासा दबदबा जाटों और किसानों पर रखती है, वो इसी ही सीट वितरण फॉर्मूले से जो सपा के द्वारा पेश किया गया था उससे नाराज हुई और फिर लगभग उसने एनडीए का साथ जहां पर थाम लिया है। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहें SPN9news।